हेलो दोस्तों, मैं आ गई हूँ एक नया वीडियो लेकर आप सबके लिए। पर सबसे पहले आप सभी का शुक्रिया कि आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है एंड वीडियोस को लाइक किया है। Thank you so much. तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हुए आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बता दूं कि आज आप इस वीडियो में क्या देखने वाले हैं। आप इस वीडियो में आज देखेंगे कि एक Ringneck parrot को खाने में कौन-कौन सी सब्जियां दी जा सकती हैं। आ, आ, इतना ही नहीं, मैं आपको ये भी बताऊंगी कि कौन सी सब्ज़ी नहीं दे सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें एंड तक और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। क्या देख रहे हैं आप? यही ना कि मेरे parrot का रंग कितना सुंदर कैसे है, वही तो मैं आपको बताने वाली हूँ आज, तो देखते रहिए आगे तक। एक मिनट एक मिनट, आपको एक चैलेंज देती हूँ। क्या आपने कभी psittacofulvin सुना है? कमेंट करके ज़रूर बताइए। देख रहे हैं ना मेरा parrot कितना खुश है और कैसे खेल खेल के खा रहा है। बस आज आप वीडियो देखिए और आपका parrot भी ऐसे ही करेगा, ऐसे ही खुश रहेगा। इसके पहले भी मैंने parrot की डाइट से रिलेटेड एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाया था, उसमें मैंने दो चीज़ों का जिक्र किया था, एक था कैरोटीनॉइड और दूसरा था पोरफायरिन। तो आज इन्हीं के बारे में थोड़ी विस्तृत जानकारी आपको मिलने वाली है। देखिए, parrot को आप जब भी कोई सब्ज़ी दें तो उसको इस तरह काटें कि वो आसानी से उसको पकड़ के खा सके। जैसे अभी मैंने उसको तरोई खाने को दी है, जिसको राउंड गॉर्ड भी बोलते हैं। तो इस तरोई को मैंने गोल गोल काटा है और वो उसको ईज़िली पकड़ के खा ले रहा है। वैसे ये, ये बर्ड्स जो हैं वो पूरे सब्ज़ी को नहीं खाते हैं, तो क्या करते हैं मोस्टली उनके सीड्स खाते हैं वो, क्योंकि उनमें थोड़ा स्वीट टेस्ट होता है तो वो उसको खाते हैं। इसी तरह आप लौकी के टुकड़े दे सकते हैं उसको, लौकी भी पैरट्स ईज़िली खा लेते हैं। और मैं, मेरा parrot तो कद्दू के बीज भी खाता है, तो जब कद्दू को काटते हैं तो उसके बीज का पार्ट निकाल लेते हैं जिसमें बीज होते हैं, और वो पार्ट इसको खाने को दे देते हैं तो उसको खा लेता है। इसी तरह परवल के बीजों को भी ये बहुत अच्छे से खाते हैं, इनको बहुत पसंद होता है। इसी तरह इसको भिंडी भी बहुत पसंद है। जब भिंडी देना होता है तो उसका टॉप का पार्ट काट के और पूरी लंबी सी भिंडी इसको पकड़ा देते हैं, अपने पैर में पकड़ के फिर उसको आसानी से खा लेता है। उसके भी सिर्फ ये बीज ही खाता है, बीज इनको बहुत पसंद होते हैं। दोस्तों, अगर आपका parrot गाजर खाता हो तो आप उसको गाजर भी खाने को दें, वो भी उनको अच्छा लगता है। पर मेरा parrot गाजर नहीं खाता तो, लेकिन फिर भी मैं उसको एक दो टुकड़े देती ज़रूर हूँ कि एटलीस्ट वो थोड़ा सा खाएगा या फिर वो उसको धीरे धीरे खाना सीख जाएगा। इसके अलावा मेरे parrot को टमाटर बहुत पसंद है। वो टमाटर के जो बीज वाला पार्ट होता है उसको निकाल कर दे देते हैं एक कटोरी में, और फिर वो बीज वाले पार्ट को, मतलब बीज को खा लेता है और जो उसका रस होता है ना उसको ये पी जाता है। इसको बहुत पसंद है। वीडियो में सिर्फ सब्जियों की जानकारी है, इसके अलावा पैरट्स को फल बहुत सारे दिए जाते हैं, उसका मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी। तो दोस्तों ये भी तो जान लीजिए कि इन सब्जियों को देने के फ़ायदे क्या हैं। एक्चुअली इनका जो रंग होता है, पंखों का सुंदर सा हरा रंग और जो गले पे रेड रिंग है और ब्लैक है, तो उन सब के लिए parrot को डाइट में ये pigment rich food items मिलना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इनका जो कलर है वो कैरोटिनॉइड्स pigment, पोरफायरिन और ख़ास करके पैरट्स में जिसका मैं नाम ले रही थी psittacofulvin, ये पिगमेंट्स बहुत ज़रूरी हैं। तो ये पिगमेंट्स उसको कैसे मिलेंगे? जब आप ये vegetables खिलाएंगे तो उसकी बॉडी में ये पिगमेंट्स जाएंगे और फिर ब्लड के थ्रू वो उसके फेदर के जहाँ पे फेदर निकलता है ना उस पॉइंट्स पे पहुँचेंगे और फिर इस तरह सुंदर सुंदर पंख निकलेंगे। तो जो भी रेड, ऑरेंज और येलो vegetables होती हैं उससे parrot को मिलता है कैरोटिनॉइड्स। इसके अलावा ग्रीन vegetables से पोरफायरिन मिलता है और पैरट्स में जो psittacofulvin नाम का pigment होता है वो कैरोटिनॉइड से ही बनता है। तो अगर आप उसको कैरोटिनॉइड रिच चीज़ें खिला रहे हैं तो उसको ये psittacofulvin बना लेगा और फिर उसका हरा रंग, ये जो चमकीला हरा रंग होता है पैरट्स में स्पेशली, ये इसी से आता है। तो इसीलिए उसको कैरोटिनॉइड मिलना ज़रूरी है। तो सवाल ये उठता है कि मिलता कैरोटिनॉइड है और बॉडी के अंदर बनता psittacofulvin है, ये कैसे हो जाता है? तो इसके लिए parrot का जो मेटाबॉलिज्म है उसमें कुछ चेंजेस होते हैं, कुछ एंजाइमेटिक कन्वर्जन्स होते हैं जिससे कैरोटिनॉइड pigment जो है वो psittacofulvin बन जाता है और फिर उसका ग्रीन कलर आ जाता है। इसी तरह जो मकाओ पैरट्स होते हैं रेड कलर के या ब्लूइश कलर के, उनमें भी ये psittacofulvin बनने के बाद ही उनका वो चमकीला रंग आता है। तो देख रहे हैं ना आप कैसे वेजिटेबल, कौन से वेजिटेबल दे रहे हैं और वो कौन-कौन से टाइप्स की दे रहे हैं, ये कितना इम्पॉर्टेंट है ये डिसाइड करने के लिए कि parrot के फेदर कैसे सुंदर आएंगे, कैसे अच्छा रंग आएगा, फेडेड रंग नहीं होगा, ब्राइट होगा। तो इन सब के लिए ज़रूरी है कि आप अपने parrot को फ्रेश vegetables ज़रूर दें, उसको थोड़ा-थोड़ा दें। अगर मान लीजिए आपका parrot नहीं खाता है तो उसको थोड़ा-थोड़ा दें, धीरे-धीरे उसकी आदत हो जाएगी। इसके साथ-साथ स्प्राउट्स वगैरह आप दे सकते हैं, फ्रूट्स दे सकते हैं। दोस्तों वीडियो के इंट्रोडक्शन में मैंने आपको ये भी बताया था ना कि कौन से vegetables नहीं दे सकते हैं parrot को, क्योंकि वो उनके लिए हानिकारक होते हैं, पॉइजनस होते हैं। तो वो vegetables हैं अनियन एंड गार्लिक। आप अपने parrot को कभी भी कच्चा या पका हुआ प्याज और लहसुन मत दें खाने को, क्योंकि वो इनके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो सकता है, वो ज़हरीला भी साबित हो सकता है। तो उससे आपके parrot को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए प्लीज़ इन चीज़ों का ध्यान रखें कि उसको खाने में कभी भी लहसुन और प्याज वाली चीज़ें मत दें। इसके अलावा एक और चीज़ है जो कि ना तो कोई वेजिटेबल है ना तो कोई फ्रूट है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देती हूँ कि आप अपने parrot को प्लीज़ कभी भी चॉकलेट खाने को मत दें, थोड़ा सा भी मत दें, वो भी पैरट्स के लिए बहुत ही पॉइजनस होता है। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। Thank you so much.